हेलो दोस्तों, अभी के समय में हर किसी के पास अपना खुद का स्मार्टफोन होता है और दोस्तों स्मार्टफोन एक ना एक दिन खराब हो ही जाता है। जैसे कि कभी-कभी स्क्रीन डैमेज हो जाती है, कभी-कभी स्क्रीन काम ही नहीं करती, कभी-कभी अपने phone का जो स्पीकर होता है वही खराब हो जाता है, कभी phone हैंग मारने लग जाता है। ऐसे ही दोस्तों बहुत सारी phone से रिलेटेड मुश्किलें आ जाती है। तो दोस्तों ऐसे में हम हमारा phone ठीक करने के लिए mobile शॉप repair सेंटर में चले जाते हैं, जहां पर वहां का जो पर्सन होता है वो कुछ ही समय में अपना जो phone होता है उसको repair करके दे देता है। तो दोस्तों ऐसे में हम सभी के मन में सवाल आता है कि mobile repairing का कौन सा course होता है और कौन सा course करने के बाद हम अपना खुद का mobile repairing सेंटर ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के स्पेशल वीडियो के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूं कि mobile phone repairing course क्या होता है, mobile phone repairing course के अंदर हमें क्या-क्या सीखने के लिए मिलता है, कौन-कौन सी प्रॉब्लम mobile के अंदर आ सकती है, उनका क्या-क्या सोल्यूशन होता है, ये course करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कौन-कौन सा स्टूडेंट mobile repairing का course कर सकता है, ये course करने के लिए कितने रुपीस तक का खर्च आता है, कितना समय लगता है, course कंप्लीट हो जाने के बाद आप कहाँ कहाँ पर job कर सकते हो, कौन कौन से business स्टार्ट कर सकते हो। और दोस्तों एंड में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि किस तरीके से mobile repairing का course आप फ्री में सीख कर अच्छी खासी कमाई हर महीना कर सकते हो। मेरे पास कुछ ऐसे कॉन्टेक्ट्स है जहां पर दोस्तों आप फ्री में mobile repairing का course सीख सकते हो, फ्री में सर्टिफिकेट भी ले सकते हो और अपना खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हो। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं mobile repairing course के बारे में फुल डिटेल्स में। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि mobile repairing course क्या होता है और इसमें हमें क्या-क्या सीखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों mobile repairing course के द्वारा स्टूडेंट को mobile hardware, software, rebooting, problem solving इत्यादि का नॉलेज दिया जाता है। Mobile phone repairing के course के अंदर आपको अलग-अलग प्रकार के mobile फोन्स को और स्मार्टफोन को टेस्टिंग, इंस्टॉलेशन और एनालिसिस करके repairing करने के लिए सिखाया जाता है। दोस्तों mobile repairing का course अभी बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कोर्सों में से एक बन चुका है, क्योंकि दोस्तों जैसे जैसे phone की डिमांड बढ़ रही है वैसे वैसे दोस्तों phone repairing के कस्टमर्स भी बढ़ रहे हैं और दोस्तों ऑटोमेटिकली mobile repairing सेंटर्स की डिमांड भी बढ़ रही है। ऐसे में अगर आप mobile repairing का course करते हो तो दोस्तों इसकी गारंटी है कि आप फ्यूचर में लाखों रुपीस की कमाई हर महीना कर सकते हो। Mobile phone की डिमांड कभी भी कम नहीं होने वाली और रोज नए नए स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं। और दोस्तों आज शहर ही नहीं बल्कि गांव, गली और मोहल्ले में भी mobile repairing के शॉप खुल रहे हैं। अगर दोस्तों आपको mobile हार्डवेयर में इंटरेस्ट है तो दोस्तों आप mobile repairing का course करके अच्छे खासे पैसे हर महीना कमा सकते हो। Mobile repairing का course एक बार सीखने के बाद आप आसानी से आईफोन repair कर सकते हो, एंड्रॉइड स्मार्टफोन repair कर सकते हो, विंडोज स्मार्टफोन भी repair कर सकते हो और इस तरीके से कुछ नए नए टेक्निक्स को सीखकर आप अपना खुद का Mobile phone भी बना सकते हो। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि mobile repairing के course के अंदर हमें किन किन चीजों की नॉलेज दी जाती है। अभी दोस्तों मैं आपको फुल डिटेल में बताने वाला हूँ, तो दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। दोस्तों mobile repairing के अंदर अलग अलग स्टेजेस होते हैं, उसमें से फर्स्ट स्टेज होता है बेसिक repairing, जिसके अंदर आपको Mobile phone क्या है, ये कैसे काम करता है, इसके बारे में बताया जाता है। पीसीबी सर्किट बोर्ड अर्थात मदरबोर्ड क्या है और कैसे कार्य करता है, इसके बारे में बताया जाता है। Mobile phone के जो पार्ट्स होते हैं उनको कैसे पहचाना जाता है, इसके बारे में सिखाया जाता है। सभी प्रकार के स्मॉल कार्ड लेवर और बिग पार्ट्स जैसे कि आईसी की पहचान भी पीसीबी पर कैसे की जाती है, इसके बारे में सिखाया जाता है। सभी mobile repairing tools को कैसे यूज किया जाता है उसके बारे में सिखाया जाता है। Mobile phone के जो पार्ट्स होते हैं उनको चेक करने के लिए डिजिटल मल्टीमीटर का कैसे उपयोग किया जाता है, ये भी दोस्तों आपको बेसिक repairing course के अंदर सिखाया जाता है। सेकेंड लेवल में आपको कार्ड व चिप लेवल की repairing सिखाई जाती है, जैसे कि जंपर बनाना, सभी आईसीस को हीट करना, रिबॉल करना व बदलना, सभी कार्ड लेवल पोर्ट्स को हटाना व लगाना, सभी स्मॉल पार्ट्स को हटाना व लगाना, सभी repairing औजार और टूल्स का उपयोग करना, ये सभी दोस्तों आपको कार्ड व चिप लेवल के अंदर सिखाया जाता है। इसके बाद दोस्तों थर्ड लेवल आती है, जिसके अंदर आपको ढेर सारी नॉलेज दी जाती है, जिसके अंदर आपको Mobile phone हार्डवेयर repairing सिखाई जाती है, जिसमें जो भी दोस्तों हार्डवेयर से रिलेटेड पार्ट्स है, जैसे कि speaker, microphone, vibrator motor, battery charging, display screen, headphone, FM radio, network signal से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, डेटा केबल से related problems, keypad, touch screen, screen light, button light, camera, flash light, SIM card, memory card, switch on and switch off button, ये सभी की दोस्तों डिटेल में नॉलेज दी जाती है और इन सभी को कैसे repair करना होता है इसके बारे में सिखाया जाता है। इसके बाद दोस्तों एडवांस लेवल आता है, जिसके अंदर आपको Mobile phone के जो भी सॉफ्टवेयर होते हैं उनको कैसे repair करना होता है उसके बारे में सिखाया जाता है, जैसे कि कोई पासवर्ड भूलना, सुरक्षा कोड भूलना, पैटर्न लॉक भूल जाना, ओवर हीटिंग होना, हैंग होना, स्क्रीन पर कुछ नहीं आना, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड सारी प्रकार की प्रॉब्लम्स आपको फोर्थ लेवल के अंदर सिखाई जाती है, जहां पर दोस्तों सभी प्रकार की नॉलेज आपको दी जाती है जो फ्यूचर में आप यूज करके हर तरह का phone repair कर सकते हो। इस तरीके से आपको एक पूरा Mobile phone repairing का course सिखाया जाता है। तो दोस्तों अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि Mobile phone repairing का course कौन कौन सा स्टूडेंट कर सकता है, इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है।
दोस्तों eligibility की बात करें तो दोस्तों ये एक स्किल course है, यानी इस course को करने के लिए कोई एजुकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन बेसिकली टेंथ पास होना इस course को करने के लिए अनिवार्य है। मिनिमम टेंथ पास होने के बाद आप इस course को डायरेक्टली कर सकते हो, या फिर दोस्तों आपने अगर अपना बारहवीं कंप्लीट किया है किसी भी स्ट्रीम से तो भी दोस्तों आप इस course को कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपने अपना ग्रेजुएशन भी कंप्लीट किया है तो भी दोस्तों आप इस course को कर सकते हो। इस course को हर प्रकार का स्टूडेंट कर सकता है। अगर दोस्तों एंट्रेंस एग्जाम की बात करें तो दोस्तों इस course को करने के लिए कोई एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि ये स्किल course है। इस course को आप अपने कॉलेज के पढ़ाई के साथ साथ भी कंप्लीट कर सकते हो। तो दोस्तों अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि mobile phone repairing के मार्केट में कितने प्रकार के कोर्सेस है, उनमें से कौन सा अच्छा course है, उसकी कितने रुपीस की फीस है और उसको करने के लिए कितना समय लगेगा। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी को कहा था कि mobile repairing course एक प्रोफेशनल course है जो mobile repairing, सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग और डिप्लोमा course के रूप में उपलब्ध है, जिन्हें आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम के जरिए सीख सकते हो। इस course में ओनली डिप्लोमा की डिग्री अवेलेबल है, डिग्री course इसमें अवेलेबल नहीं होता। दोस्तों mobile repairing से रिलेटेड बहुत सारे डिप्लोमा कोर्सेस आज मार्केट में अवेलेबल है जो आप महज टेंथ के बाद या फिर ट्वेल्थ के बाद कर सकते हो। और दोस्तों इन कोर्सेज को करने के लिए महज छह महीने से लेके बारह महीने तक का समय लग जाता है। और दोस्तों ये सारे कोर्सेज आप बहुत ही कम समय में सीख कर अच्छी खासी कमाई हर महीना कर सकते हो। तो चलो इन कोर्सेज के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आप diploma in smartphone and tablet repairing का course कर सकते हो, diploma in mobile repairing का course कर सकते हो, diploma in mobile technician training का course कर सकते हो, एडवांस mobile repairing का course कर सकते हो, mobile repairing इंजीनियरिंग का course कर सकते हो, स्मार्टफोन repairing का course कर सकते हो। और दोस्तों इसमें से कोई भी एक course कंप्लीट कर लेने के बाद आप एडवांस लेवल के कोर्सेज कर सकते हो, जैसे कि advance mobile repairing course, digital professional course, mobile phone hardware and software engineering, mobile and telephone repairing technician etcetera के कोर्सेस मार्केट में अवेलेबल है। इन सभी कोर्सेज की ड्यूरेशन छह महीने से लेके एक साल की होती है। तो दोस्तों इनमें से कोई भी एक डिप्लोमा का course कंप्लीट करके आप अपना खुद का mobile repairing सेंटर ओपन कर सकते हो और कहीं पर job हासिल कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग इन कोर्सेज की फीस की बात करें तो दोस्तों इन कोर्सेज को करने के लिए आपको लगभग पच्चीस हजार रुपए से लेके पचास हजार रुपए तक का खर्च आ सकता है। लेकिन अगर आप मुझे Instagram पर मैसेज करते हो तो दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसी लिंक्स दूंगा जहां पर आप ये course घर बैठे फ्री में सीख सकते हो, क्योंकि आजकल ये सारे course आपको ऑनलाइन, यूडेमी और बहुत सारे अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म पर फ्री में सिखाए जाते हैं। तो दोस्तों उन सभी प्लेटफॉर्म के लिंक्स मैं आपको Instagram पर प्रोवाइड कर दूंगा। बस आप मुझे Instagram पर मैसेज करो कि मुझे mobile repairing का course करना है, तो दोस्तों मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि mobile repairing का course कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन-कौन से पोस्ट पर job हासिल कर सकते हो और कौन-कौन से बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग job की बात करें तो दोस्तों आप किसी इंस्टीट्यूट में mobile repairing का course सीख सकते हो, या फिर दोस्तों आप स्मार्टफोन टेक्नीशियन का काम कर सकते हो, या फिर phone repairing कंसल्टेशन स्टार्ट कर सकते हो, या फिर आप अपनी खुद की mobile phone डेवलपमेंट की कंपनी भी ओपन कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग बिजनेसेस की बात करें तो दोस्तों आप अपनी खुद की mobile repairing की क्लास ओपन कर सकते हो, जहां पर आप अपने एरिया में बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन mobile repairing का course सिखाकर उनसे पैसे चार्ज कर सकते हो, या फिर आप अपना खुद का mobile repairing का शॉप ओपन करके अच्छी खासी कमाई हर महीना कर सकते हो। और अगर दोस्तों आपका इंटरेस्ट पीसी और लैपटॉप्स में भी होगा तो दोस्तों आप फ्यूचर में कंप्यूटर हार्डवेयरिंग का course भी कंप्लीट कर सकते हो, जिससे आप हर महीना और भी ज्यादा पैसे कमाने में सक्षम हो जाओगे। तो दोस्तों अगर आपको ये course फ्री में सीखना है तो दोस्तों आप मुझे Instagram पर मैसेज जरूर करें। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें।